नमस्कार दोस्तों। So friends, All India Institute of Medical Sciences Bhopal. तो दोस्तों AIIMS BHOPAL की तरफ से एक और बार वैकेंसी यहाँ पे आ चुकी है। ये देखिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट रहने वाली है AIIMS Bhopal dot E T U dot in. और डायरेक्टली हम लोग जो है वैकेंसी के नोटिफिकेशन की ओर यहाँ पे बढ़ जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखा है वैकेंसी, तो इस पर मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे इस पर मैंने यहाँ पे क्लिक किया, ये पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। थोड़ा नीचे की तरफ हमको यहाँ पे आना होगा। सेकंड नंबर का ये जो ऑप्शन आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, लिखा है जॉब्स अंडर प्रोजेक्ट, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक किया, ये विंडो यहाँ पे ओपन हुई। सेकंड नंबर का ये जो नोटिफिकेशन है, लिखा है डिटेल्ड एडवर्टीज़मेंट, तो पूरा डिटेल्ड भर्ती का विज्ञापन आपको दे दिया गया। और यहीं पे देखिए इसकी लास्ट डेट भी बता दी गई है, तेईस मार्च 2023। तो बिल्कुल भी हम लोग यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, भर्ती के विज्ञापन को ओपन कर लेते हैं। देख सकते हैं ये जानकारी यहाँ पर आएगी All India Institute of Medical Sciences Bhopal, AIIMS Bhopal की तरफ से। आईसीएमआर द्वारा ये फंडेड ये प्रोजेक्ट ये रहने वाला है। कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे ये वैकेंसी रहेगी। इसमें देखिए डिस्क्रिप्शन आपको बता दिया गया, पोस्ट का नाम तो लैब टेक्नीशियन की ये पोस्ट है, एलटी की लैब टेक्नीशियन की पोस्ट रहने वाली है। पद यहाँ पे देखें, एक पद इसमें यहाँ पे शामिल किया जा रहा। प्रोजेक्ट का नाम इसमें आपको ये बता दिया गया। इस प्रोजेक्ट के तहत आप लोग जो है अपने यहाँ पे ज्वाइनिंग लेंगे। क्वालिफिकेशन देखें, ट्वेल्थ क्लास पास हो साइंस सब्जेक्ट में, या फिर आपके पास दो साल का DIPLOMA हो एमएलटी में, मीन्स मेडिकल लैब टेक्नीशियन का आपके पास DIPLOMA हो, Bsc एमएलटी है, आप लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। एक साल डीएमएलटी है और एक साल का एक्सपीरियंस भी है, आप लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और Bsc डिग्री कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर दें। तो सिंपल सी बात है, बीएमएलटी और यहाँ पे साथ ही साथ डीएमएलटी कैंडिडेट्स भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे आप लोगों को देखिए, यदि एक साल का एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, नहीं भी है तो भी बिल्कुल interview में आप लोग शामिल हो पाएंगे। ये डिज़ायरेबल बोला गया है, ये कंपलसरी नहीं बोला गया है। interview इसमें आप लोगों का कंडक्ट यहाँ पे कराया जाएगा, interview के थ्रू आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। देखिए एज लिमिट बता दी गई है तीस साल, सैलरी आपकी अठारह हज़ार रुपये पर मंथ रहेगी। जॉब का डिस्क्रिप्शन बता दिया गया, ये जॉब्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपको यहाँ पे फॉलो करनी है। ड्यूरेशन एक साल के लिए आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलेगी, जिसको आगे बढ़ाया भी जा सकता है। देखिए सिलेक्शन का वेन्यू आपको बता दिया गया, AIIMS BHOPAL में जो department of pathology lab medicine है, मेडिकल कॉलेज बिल्डिंग AIIMS BHOPAL में, यहीं पे जो है यहाँ पे ये सिलेक्शन का वेन्यू आप लोगों का रहेगा। कोई भी इसमें ट्रैवलिंग अलाउंस नहीं मिलेगा, आप लोग अपने खर्चे पे जाके interview देंगे।
अब बात करते हैं interview में कैसे शामिल होना है, लास्ट डेट क्या रहेगी। नीचे देखिए ये आपको पूरा एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट इसी पीडीएफ फाइल में आपको दे दिया गया। तो ये एप्लीकेशन फॉर्म आपको पूरा फिल करना होगा और इस एप्लीकेशन फॉर्म को और इस फॉर्म के साथ साथ जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, तो यहाँ पे देखिए लिखा भी हुआ है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, सेल्फ अटेस्टेड, ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपको जो है फोटोकॉपी का सेट ये आपको प्रोवाइड कराना होगा। लिखा है all the candidates should report for exam 23 March 2023। तो twenty third of March 2023 latest 10 बजे, मीन्स 23 मार्च को 10 बजे आपको जो है रिपोर्टिंग करनी है। वेन्यू ये आपको बता दिया गया, department of pathology, lab medicine, medical college building, AIIMS Bhopal. और ड्यूली फिल्ड एप्लीकेशन फॉर्म आपको ये लेकर फिल करके आपको आना है और जो भी interview की डेट आपको बताई गई है। और यहाँ पे रिटन एग्ज़ाम भी हो सकता है, अगर ज़्यादा कैंडिडेट्स पहुँचते हैं तो रिटन एग्ज़ाम भी लिया जा सकता है। तो इसके लिए भी आपको जगह बता दी गई है, इस जगह पे आपका रिटन एग्ज़ाम लिया जाएगा यदि कैंडिडेट्स ज़्यादा पाए जाते हैं। और यहाँ पे सारे आपको डॉक्यूमेंट्स कैरी करके ले जाना है, आपका रेज्यूमे, ये बायोडेटा भी आपको ले जाना है, डॉक्यूमेंट्स भी आपको सारे आपको फ़ोटोकॉपी और ओरिजिनल फॉर्म में आपको ले जाना है। रिसेंट कलर जो फोटोग्राफ है आपको ले जानी है। कोई भी इसमें एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस आपको इसमें यहाँ पे नहीं देनी। और एक साल का ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये रिक्रूटमेंट है, इसमें बाद में इसको आगे बढ़ाया भी जा सकता है, ऐसी जानकारी इसमें आपको दे दी गई है। ये वैकेंसी का अपडेट आपको कैसा लगा? एम्स भोपाल मध्य प्रदेश शासन की ये वैकेंसी थी। आप चाहें तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। इसी वीडियो के नीचे जाके सब्सक्राइब के रेड मध्य प्रदेश शासन की हर वैकेंसी की जानकारी आगे भी पाते रहिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.